कि जल ही जीवन है, बिना जल के कुछ भी संभव नहीं है। जल का संरक्षण अति आवश्यक है। आप देख भी रहे हैं कि दिन प्रतिदिन जल का मात्रा वर्षा के द्वारा कम होती जा रही है और उसका वितरण सामान नहीं है। हमारे यहाँ भी जल जल कम प्राप्त होता है वर्षा से और दिनों दिन हमारा जो जल स्तर है, भूमि का भौम जल स्तर, वो भी घटता चला जा रहा है। इसलिए चिंता का विषय है हमा हमारे लिए भी, आपके लिए भी। और इस विषय में केंद्र सरकार हो, चाहे राज्य सरकार हो, चाहे हमारा विश्वविद्यालय हो, हमारे माननीय कुलपति डॉक्टर एस के पाटिल साहब इस विषय में अत्यंत अत्यधिक चिंतित हैं और हर प्रकार के संभव प्रयास किए जा रहे हैं कि किस प्रकार से जल का संरक्षण ज़्यादा से ज़्यादा किया जाए और किसानों को इसका फ़ायदा मिले और जन जनभागिता के द्वारा उनका उनके सहयोग से हर प्रकार से संभावित जो भी हमारी योजनाएं हैं उनको हम फलीभूत करें। अभी पिछले दिनों कुछ दिन पहले चीफ साइंटिस्ट मीट यहाँ हुआ था, पूरे हमारे देश के छत्तीस सेंटर से चीफ साइंटिस्ट लोग यहाँ आए थे और उस विषय में कि वर्षा जल को और सतही जल को, भूजल को कैसे संरक्षित किया जाए और कैसे ज़्यादा से ज़्यादा इसका उपयोग किया जाए, इस विषय में चर्चा हुई।
अम्मा जी, मैं चली स्कूल पढ़ने।
स्कूल? पर शादी के बखत तो तूने कहा था कि तू पढ़ी लिखी है।
अरे अम्मा जी, फार्म स्कूल जा रही हूँ खेती की नई नई बातें सीखने। आप भी चलो ना।
फार्म स्कूल, जहां खेतों में पैदावार बढ़ाने की हर बात किसानों को सिखाई जाती है, जैसे मिट्टी के हिसाब से सही खाद, बढ़िया बीज और जरूरत के मुताबिक कीटनाशक।
ताकि कम लागत में।
अधिक मुनाफा।
सहकारिता के बल पर विकास के लिए उठे कदम।
जन सहकार की ताकत लेकर आगे बढ़ते जाएं हम।
जन जन ने इस क्रांति में है विश्वास जगाया।
हम सब ने मिलकर विकास का परचम है फहराया।
सहकारिता है अपने विकास की पहचान। नए दौर में सहकारिता ही भारत का अभिमान।
कृषि मंत्रालय भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी।
अरे हरकू वाह, बीज, कीटनाशक और आज खाद भी। अरे इतना खर्चा कहाँ से?
अरे खर्च की चिंता किसे है, मेरे पास है ये किसान क्रेडिट कार्ड।
कारड?
अरे बैंकों द्वारा जारी इस कार्ड से किसान उसकी सीमा तक की रकम कभी भी बैंक से निकलवा सकता है और खेती बाड़ी की सामग्री कभी भी खरीद सकता है।
तो हरकू भैया एक कारड मेरे लिए भी।
किसान क्रेडिट कार्ड के लिए नजदीकी बैंक से संपर्क करें और पाएं ढेर सारे लाभ।
गांव गांव और शहर शहर में बात चली, राष्ट्रीय बागवानी मिशन की लहर चली।
आसान हुआ अब फल फूल मसाले उगाना,
नर्सरी लगाना और जैविक खेती अपनाना।
अब हुआ तकनीकी प्रशिक्षण पाना आसान।
विपणन के लिए भी है सहायता के प्रावधान।
अधिक जानकारी के लिए जिला बागवानी अधिकारी या राज्य बागवानी निदेशक से संपर्क करें। राष्ट्रीय बागवानी मिशन, जीवन संवारे, खुशियां फैलाए।
कार्यक्रम के देखैया छत्तीसगढ़ के जम्मू किसान भाई बहनी हो, तुहर मन के स्वागत है और जय जोहार। आज तो मैं ही कहिया का संगवारी, फूल के खेती के कर लो जी तैयारी, फूल के खेती के कर लो जी तैयारी, खेत में लगा लो लगा लो जी कियारी। अरे देखे म सुंदर चढ़ाए म सुंदर, देखे म सुंदर चढ़ाए म सुंदर, लगाए म हितकारी जी फूल के खेती के। हाँ संगवारी हो, तुम्हर मन के मैं एक बार और स्वागत करत हूँ। जहाँ हमन फूल के बात आते तो एक आध ठन आंगन में लगा लें या बारी में लगा लें, चढ़ाए काम आ गया, कभू थोड़ा बहुत लगाए काम आ गया। नहीं संगवारी, वो फूल है अतेक महत्वपूर्ण चीज़ आए कि आजकल ओकर अतर अलग बनथे, दवाई अलग बनथे, ओकर तेल बन घलो बहुत महंगा महंगा बेचाथे संगवारी हो। हमारे छत्तीसगढ़ के फूल के मार्केट जो है तो बहुत जोरदार है। यहाँ तो अतेक फूल के कमी है तेकर सेती हमन बाहर ले घलो मंगवाथन। ओकरे सेती अगर हमारे छत्तीसगढ़ के किसान कुछ मन तो लगावत हैं, लेकिन जो नौ किसान है तो उन्हों मन अगर कहीं फूल के खेती करिहा तो खूब फायदा हुई, खूब दाम घलो अच्छा अच्छा मिलथे और ओकर बाजार घलो अच्छा है संगवारी हो। तो ओकरे सेती आज हमन ह फूल के खेती करना चाहन तो कैसे करन, ओकर कैसे कहाँ ले बीजा लानन, उनका का कौन कौन बात के ध्यान रखन, ये सब्बो बात ला हम आज आप मन ला बताबो संगवारी हो। और आज तुमन ला ये विषय से संबंधित कुछ भी पूछना होही तो आज के हमारे टोल फ्री नंबर ला तुमन लिख लेवा संगी हो। हाँ, एक आठ शून्य शून्य दो तीन तीन नौ चार एक आठ, ये तुम्हारे टीवी में घलो दिखत है, यही नंबर में तुमन फोन लगा और संगवारी हो तुम्हारे सवाल के जवाब दे बर ये विषय के विशेषज्ञ के रूप में हमारे बीच में दो जन बढ़िया फूले शरीर सुंदर सुंदर संगवारी मन आए हुए हैं। अब वही घर जो जानकार है मन ह। तो आप आए श्री पूजा साहू जी, डॉक्टर पूजा साहू, आप सहायक संचालक हैं उद्यानिकी विभाग छत्तीसगढ़ शासन के, आपके स्वागत है, जय जोहार। और आप आए पूजा गुप्ता जी, ये जो हैं इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय के ये विषय के विशेषज्ञ, आपके बहुत बहुत स्वागत, जय जोहार। तो सबसे पहले गुप्ता मैडम आप ही हम जानना चाहबो कि फूल के खेती करे के काम महत्तम है और गोंदा के फूल हमारे छत्तीसगढ़ में खूब लगाते हैं, तो ये गोंदा के फूल लगाए बर आदमी मन कैसे करें, का का काम करें?
हाँ, धन्यवाद। आ, जैसा कि आज का विषय है कि फूलों की खेती हम कैसे करें, और छत्तीसगढ़ में बहुत संभावनाएं हैं फूलों के लिए, क्योंकि परंपरागत जो खेती हम कर रहे हैं उसमें उतना हमें फ़ायदा नहीं मिलता या किसानों को उतना फ़ायदा नहीं मिलता।
जी जी। जी।
अगर किसान भाई हमारे समय का ध्यान रखते हुए फूल लगाएं तो उसमें उनको दुगना फ़ायदा मिलता है।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा जी जी।
ठीक है, जैसे इसमें हमारा लूज़ फ्लावर से लेके कट फ्लावर तक हम बिक्री कर सकते हैं। और दूसरा ये है कि जितने भी आपके जो परफ्यूम है, इत्र है और ये सब चीज़ों में हमारा फूल का बहुत ज़्यादा मांग रहता है।
जी, एक से ही बंद है। जी जी जी।
हाँ, तो जैसे आपने बोला कि गेंदा, जो ये गेंदा जो फूल है हमारे छत्तीसगढ़ के लिए बहुत ही अच्छा फूल है और अच्छा वरदान भी बोल सकते हैं, क्योंकि ये हर तरह की मिट्टी में हम इसको आसानी से लगा सकते हैं।
जी। जी।
जैसा आपका बलुई दोमट मिट्टी जो है वो बहुत ही उपयुक्त माना गया है।
जी।
ठीक है, तो गेंदा में एक ख़ास बात है कि आप इसको साल भर इसका फूल ले सकते हैं।
जी, एक मिनट आप रुकिए, पहले किसान भाई के फोन तेला ले लेते हैं।
हाँ जी, हाँ।
हाँ, हेलो हेलो।
हेलो।
हाँ जी संगी, कौन बोला था जी?
हाँ, जय जोहार, राम राम जी।
जय जोहार जी, कहाँ बोला था?
हाँ हाँ, मैं बिलाईगढ़ जिला बलौदा बाजार से बोला था भैया, जगदीश देवांगन।
हाँ जी। हाँ देवांगन जी, आपके बहुत बहुत स्वागत, जय जोहार। पूछा का पूछना चाहता हो?
हाँ, तो मैं फूल के खेती करना चाहता हूँ, तो खास करके मोर ध्यान गेंदा फूल के तरफ है, गोंदा फूल।
हाँ हाँ।
तो गोंदा फूल की खेती करना चाहता हूँ, लिए वातावरण और का भूमि के प्रकार जमा ज़्यादा से ज़्यादा उपज होए और कौन कौन किस्म आते और साथ में शासन के योजना भी का चलत है, वो बारे में जानकारी चाहिए मोला।
जी जी जी। जी। हाँ हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। वही वही चार्ज हमार मन के विषय वही बतावत घलो मैडम, बताओ वही बताओ।
हाँ हाँ, जैसा कि किसान भाई आपने पूछा है कि जलवायु कैसा होना चाहिए, तो हमारा छत्तीसगढ़ का जो वातावरण है, जो जलवायु है, वो सबसे उपयुक्त है गेंदा के लिए। और दूसरा ये है कि हम साल भर इसका हम खेती कर सकते हैं छत्तीसगढ़ में हमारा।
हम्म हम्म।
तो जैसे साल भर बोला तो आपका ये ठंड से लेके बारिश, आपका गर्मी, ये तीनों सीज़न में हम गेंदा लगा सकते हैं। और जहाँ तक किस्म का बात है, गेंदा में प्रजाति अलग-अलग प्रजाति है आपका। आपका बारिश के लिए अलग प्रजाति है, गर्मी के लिए अलग प्रजाति है, आपका ठंड के लिए अलग प्रजाति है। अगर ये प्रजाति का ध्यान हम अच्छे से नहीं रखेंगे तो जितना हमको पैदावार मिलना है वो उपयुक्त नहीं मिल पाएगा हमारे लिए।
हम्म।
तो गेंदा में दो प्रजाति होता है, एक होता है अफ्रीकन गेंदा बोलते हैं हम इसको, और दूसरा हमारा फ्रेंच गेंदा बोला जाता है।
जी।
जो अफ्रीकन गेंदा होता है वो थोड़ा लंबा बड़ा पौधा होता है और उसका फूल भी बड़ा साइज़ में आता है। और जो फ्रेंच गेंदा होता है वो छोटा पौधा होके इसके फूल भी छोटे-छोटे आते हैं।
जी जी।
ठीक है, तो आपका अफ्रीकन में आपका जो बारिश में, जो ठंड में हम लगा सकते हैं, ठंड में आपका ये पूसा नारंग, पूसा बसंती हो गया, पूसा बहार हो गया, ये दो तीन वैरायटी जो आईआरआई की अच्छी किस्में हैं वो हम लगा सकते हैं।
अभी जो पानी गिरत है समय में?
हाँ, अभी पानी जो गिर रहा है उसमें हमारा एक ऑरेंज कलर का वैरायटी आता है, किस्म आता है, या और आपका जो लोकल है, लोकल में ऑरेंज और येलो, नारंगी और पीला जो कलर है, ये हम लगा सकते हैं।
जी।
तो अभी जैसे किसान भाई ने अगर बारिश में लगाया है तो अगर इस वैरायटी का चयन करके लगाया होगा तो उसमें ज़्यादा अपने को पैदावार मिलेगा। अगर आपका ठंड का वैरायटी आपने बारिश में लगा दिया या गर्मी का वैरायटी बारिश में लगाया तो उतना पैदावार हमें नहीं मिला।
नहीं मिला। अच्छा, जैसे खेत ला कैसे तैयार करना है, बीजा कैसे डालना है?
हाँ हाँ, खेत के लिए है कि आपका गर्मी के समय में आप अच्छा मई जून के महीने में खेत को अच्छे जुताई करके दो तीन बार जुताई करके उसको अच्छा पाटा वाटा चला के उसको समतल कर ले।
जी।
और गेंदा में ध्यान में रखने का है कि जल निकासी अच्छा होना चाहिए, पानी निकलने का अच्छा उचित व्यवस्था कर ले।
अच्छा। हम्म।
और अगर थोड़ा भी पानी उसमें खेत में रुकेगा तो गेंदा के लिए बहुत ही नुकसान करेगा।
कते कन डालना चाहिए कि एक हेक्टेयर में बीजा ज़्यादा?
हाँ, आपका जो गोबर खाद है, आप जब भी आ, हाँ, ये आपका एक हेक्टेयर के पीछे आपको डेढ़ से दो किलो बीज आपका प्रति हेक्टेयर लग जाएगा, ठीक है।
हम्म। गेंदा के बीजा घलो बताओ कतका डाले लगी थी? जी।
और गेंदा में ये भी है कि आप नर्सरी तैयार करें पहले, ठीक है।
अच्छा।
तो नर्सरी जितना आपका अच्छा पौध तैयार होगा उतना अच्छा आपका पौधा बनेगा, उतना अच्छा उसमें उपज आएगा।
जी जी।
ओके।
हाँ।
और दूसरा है,
खातू कतेक कतेक डाले लग जाही बीज में, खाद वाद के कतेक प्रबंधन है?
हाँ हाँ, आपका जब भी खेत तैयार करते हैं उस समय आपका जो आधार जो खाद है, आपका गोबर खाद, ये आपका 20 से 25 आपका टन बोल सकते हैं प्रति हेक्टेयर, ये आपको आधार खाद जैसे मिलाना है पूरा।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
और आपका जो आपका नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, पोटाश है, वो आपका 120 नाइट्रोजन, आपका 80 किलो फास्फोरस, 80 पोटाश।
जी।
तो जो नाइट्रोजन है वो हमेशा हम आपको दो से तीन भाग में डालने के लिए बोलते हैं।
जी जी। हम्म।
और बाकी जो आपका फास्फोरस और पोटाश है वो जब भी हम खेत तैयार करें शुरू में ही हमको पूरा मात्रा खेत में मिला देना चाहिए।
ओला डाल देना चाहिए। अच्छा, हम कुछ रोग राई आथे का?
हाँ
कुछ रोग राई वगैरह कुछ आथे का एमा?
हाँ, गेंदा जो है ये थोड़ा सुगंधित जैसा है और ये इसमें थोड़ा कीट और बीमारी का थोड़ा कम हम बोल सकते हैं, बट कभी-कभी इसमें हमको ये लाल मकड़ी जैसे शिकायत दिखता है इसमें, जिसमें क्या पत्तियां थोड़ी पीला और आपका झुलस जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो उससे क्या होगा कि आपका जितना क्लोरोफिल नहीं बनेगा, उसमें खाना नहीं बन पा बना पाएगा, तो फूल का उपज कम आएगा, ठीक है।
हम्म। जी, वो पकड़ से हो सकत है।
तो लाल मकड़ी के लिए हम आपका जो भी कीटनाशक है, आपका रिडोमिल हो गया, ये दो एम एल प्रति लीटर की पानी के दर से आप उसमें रेगुलर छिड़काव कर सकते हैं।
जी। जी जी। अच्छा साहू मैडम, आपसे हम ये जानना चाहबो कि सरकार के का योजना है ये गोंदा लगाए बर, हमर किसान मन कैसे करें, कहाँ जाएं, हर बारे में थोड़ा बताओ।
बिल्कुल, किसान भाई मन जैसे जाना थे राज्य बागवानी मिशन, सभी किसान भाई मन एक एकर से अवगत है।
हम्म।
भारत सरकार के द्वारा राज्य बागवानी मिशन एक संचालित योजना है। एमे लूज फ्लावर के नाम से एक योजना चलत है, जेमे गेंदा के खेती आसानी से करे जा सकत है।
अच्छा।
अनुमानित लागत एक हेक्टेयर में चालीस हजार रुपया खर्चा आ जाथे और सरकार हा हमर लगभग चालीस प्रतिशत अनुदान में देवत है, जे हा लगभग सोलह हजार के तो अनुदाने में देवत है।
अच्छा।
ये हा लघु, बिल्कुल लघु और सीमांत किसान बरे और अन्य किसानों बर ये योजना बर पच्चीस प्रतिशत अनुदान देवत है, जो लगभग दस हजार है।
अच्छा, और वापस नहीं करना है। अच्छा। हम्म। बहुत बढ़िया।
जी।
जी तो किसान भाई मन जैसे ले ले योजना का लाभ उठाना चाहें तो काखर से संपर्क करें?
हाँ हाँ बिल्कुल, किसान भाई मन योजना के लाभ उठाए बर अपन बिल्कुल सर, हाँ।
पहले एक किसान भाई फोन ले ले, फिर बात बढ़ाओ। हाँ हेलो।
हेलो।
हेलो जी, कौन बोला था?
मैं धन्यवाद।
हाँ जी धन्नू जी, आपके बहुत बहुत स्वागत, जय जोहार।
हाँ, जय जोहार।
पूछो का पूछना चाहा था?
फल के खेती करने सरकार से फायदा है।
आपकी आवाज़ साफ नहीं आवत, थोड़ा एक बार और बोलो ना।
फूलों के खेती क्या
का के खेती?
फूल के।
हम्म।
फूल के, हाँ ओकरे चर्चा चलत ले, सुनो देखो तो अभी फूल पर सरकार से का का योजना है बोला हमारे साहू मैडम आए हमारे संचा, सहायक संचालक उद्यानिकी विभाग के, वो बतावत है, सुनो। तो जैसे सर किसान मन जाना चाहें तो कहाँ जाए, काकर से मिले, कैसे कैसे करें?
हम्म हम्म। सबसे पहली तो किसान भाई मन ह गांव में ही ग्रामीण अवस्था में मन रहिथे तो ग्रा, ग्राम स्तर पे ग्रामीण उद्यान विस्तार अधिकारी के भर्ती करे गए है, ओकर से संपर्क साध ले।
जी।
मान लो मन नहीं मिलत है, बहुत एक ग्रामीण विस्तार अधिकारी पंद्रह बीस पच्चीस गांव के पीछे रहिथे, तो सीधा ओमन जिला कार्यालय में जाए, सहायक संचालक उद्यान के नाम से कार्यालय स्थापित है सबो जिला में, सबो जिला में है, तो वहाँ के अधिकारी से निर्धारित प्रपत्र मिलथे, वोला भर के वो मन ह स्कीम के पूरा फायदा उठा सकत है सर।
हम्म। अच्छा, सबो जिला में जी। हम्म। ऐसे ना, बहुत सुंदर जानकारी दे।
हाँ।
अच्छा, पर ग्लेडियोस का एक ठन फूल कहते हैं, ये फूल अगर किसान भाई लगाना चाहें तो का करें, कैसे करें?
हाँ हाँ। हाँ। हाँ, अ, ये जो ग्लेडियोलस है ये भी कंद वाली फसल है और ये भी छत्तीसगढ़ में बहुत सारे किसान अच्छे से इसका खेती कर रहे हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
जो ग्लेडियोलस है इसका हम मेन जो इसका उपयोग है वो एज ए कट फ्लावर हम यूज़ करते हैं, बुके बनाने में इसको यूज़ करते हैं।
अच्छा। जी जी।
तो ये हमारा एक जो बुके में ग्लेडियोलस यूज़ करते हैं इस
फायदा घलो बहुत होत होही, बने ज़्यादा महंगा घलो भी जात हुई है।
हाँ हाँ हाँ।
जी।
तो ये ग्लेडियोलस का जो अ, समय है ये सितंबर से अक्टूबर अभी सही समय है।
अच्छा।
हम इसको कांदा इसका कॉर्म आता है, उस कॉर्म से हम इसका रोपण करके पौधे तैयार कर सकते हैं।
अच्छा।
ठीक है।
कते कते ककन कांदा लग जाही एक हेक्टेयर में?
हाँ हाँ, जैसे अगर आपको एक एकड़ में लगाना है, आपको खेती करना है तो साठ हज़ार आपको कॉर्म प्रति एकड़ आपको व्यवस्था करना पड़ेगा।
हाँ। हम्म।
ठीक है, आपका जैसे खेत तैयारी करना है आपको, पूरा गर्मी के समय खेत तैयारी कर लें आप अच्छे से।
हम्म।
आपका ये नाइट्रो जो गोबर खाद है वो भी शुरू में ही जब आपका जुताई खेत तैयारी करते हैं उस समय मिला लें, पानी की अच्छी व्यवस्था कर लें।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपका अगर वहाँ पे पानी रुकने का कुछ ऐसा है तो आप उसको थोड़े मेड़ पे भी ऐसे लगा सकते हैं।
जी जी। एकर बीजा कहाँ मिलही और एला बीजोपचार वगैरह करे के थोड़ी जरूरत पड़थे?
हाँ हाँ, लगाने से पहले आपको जो कांदा है आपका उसको कोई भी फफूंदनाशी आपका जो फंजीसाइड है, बेविस्टिन हो गया, कैप्टन हो गया, आपका दो ग्राम प्रति किलो आपका कॉर्म के इससे आप उपचारित करके उसको फिर थोड़ा सुखा लें, छाया में सुखा लें।
हाँ हाँ। हम्म। हाँ। जी जी। और पानी में बोर के ना घोर के पानी में बोरना चाहिए कांदा ला।
हाँ, उसको छिड़क के भी हम इसमें पानी में घोल के भी छिड़क के फिर थोड़ा छाया में सुखा लें।
अच्छा। हम्म। एक किसान भाई फोन कर पहले।
हाँ, हाँ।
हाँ हेलो। हेलो।
हाँ भैया जी नमस्कार।
नमस्कार भैया, कौन बोला था और कहाँ ले बोला था?
मानवेंद्र साहू बोलत हूँ गर्रापार बांधा बाजार ले, जिला राजनांदगांव।
हाँ वाह वाह मानवेंद्र जी, आपके बहुत बहुत स्वागत है, जय जोहार। पूछो।
जी जय जोहार भैया, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि हमन उद्यानिकी फूल के खेती करबो त कौन से फूल के खेती कर सकथन जेमन हमला ज्यादा मुनाफा हो और एमा सरकार के का योजना है?
हाँ। हाँ, सरकार की योजना, अब ये जो फूल बताओ तो देख रहे योजना घलो बता दो संग में।
हम्म हम्म। बिल्कुल, राज्य बागवानी मिशन के तहत अ, दो प्रकार के योजना तो पहली मैं लूज फ्लावर के नाम से बता चुके हूँ।
हम्म। हम्म।
कट फ्लावर के रूप में ग्लेडियोलस के उपयोग हमन बहुत करथन बुके वगैरह में, तो कट फ्लावर के नाम से अनुमानित लागत लगभग एक लाख प्रति हेक्टेयर लग जथे।
हम्म। अच्छा, बड़ा महंगा है।
त लेकिन किसान भाई ला- <laughs> महंगा है, लेकिन किसान भाई मन ला बिल्कुल सुविधा देवत हन कि लघु एवं सीमांत किसान भाई ला चालीस प्रतिशत अनुदान देवत हन, जो है चालीस हजार रुपया है, और पच्चीस प्रतिशत अनुदान हमन इसने अन्य किसान भाई मन ला देवत हन।
जी है। ओ। जी जी।
और वैसने जैसे मान लो कंद वर्गीय, जैसे अभी एक किसान भाई पूछत रही से कि एकर हमन कहाँ से ले सकत हन कांदा, जैसे आप मन पूछे कि एकर कंद कहाँ से मिलत है, तो राज्य बागवानी मिशन के तहत कंद तको हमन हा देवत हन।
हाँ। जी जी।
तो कंद के तहत जो ये स्कीम है, ये स्कीम में जो चालीस हजार रुपया हमन देवत हन ना, एमे कंद तको शामिल होवत है।
हम्म। हम्म। अच्छा अच्छा, ठीक है, ब-, ब-, बहुत सुंदर से हमारे किसान भाई मन बर।
हाँ।
और जैसे मान लो जो बाकी पैसा है तेला वापस करे के का नियम हवे, कैसे ढंग बचाही?
हम्म।
जैसे चालीस हजार तो छूट में चली जाए।
छूट में चल दिस। बाकी हाँ वोला बैंक तहत, बैंक में सबसे पहले का होथे, एकर मन के पूरा ऑनलाइन एंट्री होथे आजकल।
अच्छा।
डीबीटी सिस्टम आ गए, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, मतलब एको पैसा कोनो बीच के आदमी ह नहीं ले सके।
बहुत बढ़िया।
हाँ, तो ये राज्य सरकार और भारत सरकार के स्कीम है। तो एकर से का होथे कि हर किसान भाई के आधार कार्ड हा जुड़े हुए है बैंक के खाता से।
हम्म। जी।
अब ओमे चालीस हजार जो रुपया है तेला हमन अनुदान के रूप में ओला पैसा नहीं देवन, मतलब ओकर खाता में डाल देथन, और बाकी सब चीज बाद में साठ हजार ओला अपन बैंक से ओला ओमे देना देल पड़थे।
हम्म। हाँ, हाँ। हाँ।
किसान भाई मन अपन दिही ओमे, किसान मन।
जी। जी जी जी।
हाँ
तो एकरो बर भी बहुत सुंदर माने सर, सरकार डाले सहयोग हवे।
जी।
एक लेडीज जो भी भाई बतावत हो आप ये फूल, एमा कुछ बीमारी उमारी लगथे का, कतेक महीना में तैयार हो जाथे?
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। जो ग्लेडियोलस है ये हमारा नब्बे दिन में इसमें फूल आना चालू हो जाता है, नब्बे दिन में।
अच्छा।
और जो जहाँ तक इसमें बीमारी और रोग है, इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम दिक्कत आता है कि हमारा जो पौधा है उसमें थोड़ा सा सड़ने जैसा हो जाता है, जिससे पत्तियाँ पूरी पीली होके और ख़राब हो जाती है और पौधा भी कमज़ोर हो जाता है।
हम्म। हम्म।
उसके लिए है कि हम अच्छा सा फफूंदनाशी से उसको छिड़काव करें।
हम्म।
और दूसरा है कि मिट्टी में भी अच्छा उसको ड्रेंचिंग कर दें।
जी जी।
जो भी फफूंदनाशी है, बेविस्टिन हो गया, काप्टन हो गया, उसको दो ग्राम प्रति लीटर पानी के दर से उसको छिड़काव करके रखें हम।
हम्म। हम्म।
दूसरा इसमें आता है कि जो स्टोरेज में जब हम कांदा को स्टोर करके रखते हैं गोडाउन में इसमें, तो थोड़ा वो सड़ सड़ने जैसा और इसमें भी आता है।
हम्म। एक सावधानी रखना चाहिए।
हाँ।
एक किसान भाई Phone है ना।
हाँ हाँ।
हाँ, हेलो। हेलो।
हेलो।
हाँ संगवारी कौन बोला था जी?
हाँ गा संगवारी, मैं रानी गांव नगरी अखिलेश कुमार साहू बोलत हूँ गा।
हाँ साहू जी आपके बहुत बहुत स्वागत है, जय जोहार।
जय जोहार। और आप मन पंद्रह अगस्त स्वतंत्रता दिवस और रक्षाबंधन के गाड़ा गाड़ा बधाई हो भाई।
पूछा पूछ। हाँ हाँ बहुत बहुत धन्यवाद। और हमरो डहर ले रायपुर Doordarshan डहर ले घलो हमारे वहाँ आए हुए विशेषज्ञ के डहर ले घलो आप लोग बहुत बहुत बधाई। पूछा संगवारी हो।
हाँ हाँ तो मैं विशेषज्ञ साहब मन ले ये जानकारी चाहत रहे हूँ, हमन गुलाब के खेती करना चाहथन तो ओकर बाद जमीन के को, कौन से जमीन में करना चाहिए और ओकर उन्नत किस्म का है, थोड़ा सा अच्छा जानकारी दे देती तो बढ़िया रही से।
हाँ। हाँ बिल्कुल सही बात है। गुलाब की खेती के बारे में थोड़ा सा।
हाँ हाँ। अ, गुलाब की खेती भी आप अच्छे से कर सकते हैं। इसके लिए भी मिट्टी आपका बलुई, दोमट, अच्छा उर्वरक जितना अच्छा।
हमारे छत्तीसगढ़ के सबो प्रकार के माटी पर्याप्त है जी।
हाँ हाँ, अच्छा उपजाऊ मिट्टी होना चाहिए।
जी।
जितना इसमें ऑर्गेनिक खाद अच्छा, गोबर खाद जितना अच्छा रहेगा, उस मिट्टी में आप आसानी से खेती कर सकते हैं।
अच्छा।
ये जो हमारा समय है सितंबर अक्टूबर का, इस महीने में आप अपना जो भी बडिंग वाला पौधा आता है, जिसमें ग्राफ्टिंग बडिंग किया रहता है, उस पौधे को आप यूज़ करके प्लांटिंग कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
आपका एकड़ में अगर है तो आपका ये आ, साठ साठ हज़ार सत्तर के आसपास आप पौधे लगा सकते हैं।
के आसपास? जी।
पर ये सितंबर अक्टूबर अच्छा समय है इसमें लगाने का।
जी अच्छा गुलाब के का का किस्म हो? बहुत अकन लाल करिया बहुत अकन किस्म होते, कौन किस्म अच्छा ही है हमारे?
हाँ, इसमें आपका हर तरह का कलर वाइज अलग अलग रंग के तरह नाम का है।
हाँ।
और वैरायटी में जाएंगे तो आपका हैप्पीनेस करके अलग अलग वैरायटी है।
जी।
आपका लाल कलर में जाएंगे तो हैप्पीनेस है, फ्रेंडशिप है, ठीक है, ये अलग अलग वैरायटी।
हाँ। अच्छा एमा खातू माती के बारे में कैसे है? कतका कतका देना चाहिए खाद वाद?
खाद भी आपका ये आपका नाइट्रोजन और फास्फोरस और पोटाश जो है, गोबर खाद जो मैंने आपको बताया वो हमेशा शुरू में एज ए
वही जी। हाँ। हाँ जी। ये अच्छी गुलाब के खेती पर हमारे शासन की कुछ योजना है साहू मैडम?
उसमें डालते हैं हम।
अ, बिल्कुल सरकार के योजना के तहत जैसे मैं पहले ही बताया हूँ आप मन ला।
और संगे संग में नरवा घुरवा बारी के बारे में घलो बहुत कुछ जानना चाहते हैं, बारे में बता दूँ।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। <laughs> हाँ, जैसे कि कट फ्लावर के तहत गुलाब की खेती करे जा सकते हैं, लेकिन किसान भाई मन ला मैं यहाँ सुझाव देना चाहूँ कि आप मन हा अगर उन्नत तरीके से गुलाब की खेती करना चाहत हो तब पॉली हाउस जेमे बहुत ज़्यादा सब्सिडी देवत हन हमन हा, लगभग अगर चार हजार वर्ग मीटर में अगर आप मन लगाना चाहत हो, बहुत अच्छा खेती करना चाहत हो, तो चार हजार वर्ग मीटर के लगभग पचास प्रतिशत हमन अनुदान में देवत हन।
हाँ। हम्म। अच्छा। ये पॉली हाउस जोन ऊपर में जे लगाथे तेन वाला ना?
बिल्कुल बिल्कुल, प्लास्टिक शीट वाला जो रहिथे, एकर से का है कंट्रोल्ड कंडीशन में हमन हा फूल के खेती कर सकत हन जेमे नमी, बरसात, पानी, ठंड, पाला सबसे बचत होवत हे।
जी जी जी। हाँ हाँ।
और जैसे आप मन पूछे सर नरवा गरवा घुरवा बाड़ी, तो हमर राज्य शासन के सबसे महत्वाकांक्षी योजना के तहत नरवा गरवा घुरवा बाड़ी हमन चलात हन और एक स्लोगन भी तैयार है, नरवा गरवा घुरवा बाड़ी एला बचाना है संगवारी और छत्तीसगढ़ के यही चार चिन्हारी।
बहुत बहुत सुंदर है जी।
<laughs> तो एकर बारे में मैं ये बताना चाहूँ कि ये राज, राज्य के बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना है। एकर तहत जो भी ग्रामीण किसान है ओकर जो जमीन है खाली पड़े है, जे लगभग 500 से 1000 वर्ग मीटर में जमीन होना चाहिए वो खाली पड़े है, ओकर कोई यूज नहीं करत है।
हम्म। हम्म।
तो हमर मेन कारण ये होवत है कि एला हमर करे के कारण भूमि ह खाली पड़े है, तो ओमे ताज़ा ताज़ा फल सब्जी बीज सब उगाओ, ताज़ा खाओ, कुपोषण ला दूर करो और आमदनी बिल्कुल, और आमदनी भी दुगुना करो।
और फूल घलो लगा सकत हूँ। हाँ।
ये हमर मन के।
जी जी।
और फूल ला तो लगाना ही लगाना है, काबर के फूल ला लगा के आप अपन घर में भी यूज़ कर सकत हो और बाहर में भी बेच सकत हो।
जी जी। हम्म। जी।
तो ये योजना के लाभ आप मन जरूर उठाओ।
अच्छा, जेन बहुत छोटे किसान हैं जेकर में आधा एकड़ है, वो मतलब कुछ ये योजना के फायदा मिली कि नहीं मिली?
हम्म। बिल्कुल मिलही, काबर के 500 वर्ग मीटर तो ओकर जमीन ह आबेच करही। त ए, ये योजना के तहत हमन का करत हन कि फल के, फूल के, सब्जी के, सबके बीज के वितरण करत हन।
हाँ। अच्छा।
और हमर जो ग्रामीण उद्यान विस्तार अधिकारी है वो मन ह जाके किसान भाई मन ला मार्गदर्शन देवत है कि कौन से उन्नत तरीके से आप मन ला लगाना है। और लगभग एक हजार एक सीजन में आप मन ला हमन देवत हन।
अच्छा अच्छा। अच्छा, पॉली हाउस में कतेक कन अनुदान देवत है सरकार है बनाना चाहते तो?
पॉली हाउस में लगभग चार हजार वर्ग मीटर तक जो पॉली हाउस लगथे ओमे हमन अनुदान देवत हन पचास प्रतिशत के। जो भी आप आप मन के अनुमानित लागत है, एक हमर मन के निर्धारित प्रोफार्मा है।
ओ।
मान लो जैसे कि काकरो अ, छोटे स्तर पे बताऊं, मान लो बीस लाख है, तो बीस लाख के दस लाख हम सरकार ह देवत हन।
जी। ओहो। हम्म।
तो अतका बड़े योजना चलत है, तो मैं किसान भाई मन से आग्रह करूँ कि आप मन जरूर ये योजना के लाभ उठाओ।
जी। जी, जैसे गुलाब के फूल किसान भाई मन लगाते तो कभू कभू जाते फूल फूले नहीं, झर जथे अच्छा से, एखर का कारण उससे होथे?
हाँ हाँ।
कौन कौन बात नुकसान पहुंचाते गुलाब के फूल ला?
हाँ। गुलाब में ऐसा है अ, अगर जितना अच्छा खाद उसमें डलेगा, आपका गोबर खाद से लेके आपका ऑर्गेनिक खाद, तो उतना अच्छा उसमें फूल आएगा।
हाँ। जी जी। हम्म।
दूसरा ये है कि अगर अच्छे फूल उसमें नहीं आ रहे हैं तो हो सकता है उसमें अच्छा कटाई छटाई नहीं किया हो।
ठीक ठीक।
ठीक है, आप उसको अक्टूबर नवंबर में थोड़ा उसको अच्छा, जितना उसको ज़मीन से काट देंगे उसमें उतना अच्छा नया फूल और नया पत्ती आएगा, नया खाना बनेगा, तो उसमें उतना अच्छा।
हम्म हम्म। जी जी। जी जी। थोड़ा रजनीगंधा के बारे में घलो बता दो, हमारे किसान भाई अगर रजनीगंधा लगाना चाहें तो कैसे करें, का करें, बीजा कहाँ से मिली, कैसे लगाएंगे?
हाँ हाँ। हाँ, रजनीगंधा का भी कांदा बल्ब आता है और इस ये कहीं भी हमारे कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में आपको बीज मिल जाएगा और ये आप साल भर भी रजनीगंधा का खेती कर सकते हैं, बट उसका उपयुक्त समय हम बोल सकते हैं कि फरवरी से मार्च के समय हम इसको लगाएं।
जी। हम्म हम्म। अच्छा। जी।
ठीक है, इसमें आपका प्रति हेक्टेयर के हिसाब से देखेंगे तो आपका एक से दो लाख आपको कांदा लग जाएगा।
हम्म।
ठीक है, और कांदा जो आप लेते हैं उसमें ध्यान रखने का है।
अच्छा, कांदा ल कतेक गहीर में लगाना चाहिए?
हाँ, तो आप जो भी कांदा ले रहे हैं आप उसको पच्चीस से तीस ग्राम वज़न जो होना चाहिए, ये एक सावधानी रखना चाहिए इसमें कितना उस हाँ, और ये इसमें बीमारी कोई भी ऐसे न, नहीं रहे और ताज़ अच्छा बीमारी रहित रहे वो।
हाँ। हाँ, सबो फूल के कांदा मन है। जी। हम्म। जी जी।
आपका ये सात से दस सेंटीमीटर गहरा उसको लगाना चाहिए कांदा को, ताकि वो अच्छे से इस्टेब्लिश हो जाए।
जी जी। हम्म।
और अगर आपने ऊपर ऊपर लगाया उसको कांदा को, तो उसमें एक समस्या आता है कि जब भी इसमें फूल आता है, जो डंठल आता है, वो उसका वजन इतना होता है कि वो गिर जाता है, लुढ़क जाता है।
हम्म। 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 जी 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 जी।
तो उसके लिए आप जितना अच्छा गहराई में लगाएंगे उतना उसका पौधे का जमाव रहेगा।
जी। जी। रजनीगंधा बर घलो शासन डहर ले कुछ नया कुछ योजना है का अलग से?
हाँ बिल्कुल, एकर बर योजना बल्बस कंदी वर्ग के फसल बर ये थोकन महंगा पड़थे, त डेढ़ लाख अनुमानित लागत है एकर एक हेक्टेयर बर।
हम्म। हम्म।
त एमे भी, भी चालीस प्रतिशत के अनुदान हमन देवत हन, लगभग साठ हजार रुपया अनुदान के रूप में दे देथन लघु सीमांत किसान भाई मन ला।
अच्छा। हम्म। हम्म। जी। जी। नहीं, उद्यानिकी विभाग से आप आए हो तो और थोड़ा सा इसी से कौन कौन से छोटे छोटे चीज़ है जेकर हमारे किसान भाई मन है फायदा उठा सकत है, एकर बारे में भी थोड़ा जानकारी दे देवा।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं बताना चाहूँ कि छत्तीसगढ़ शासन के द्वारा राज्य बागवानी मिशन है, बम्बू मिशन है, बम्बू मतलब बांस के खेती भी हमारे किसान भाई मन कर सकत है।
हाँ। हम्म।
ड्रिप के सिंचाई, जो सूक्ष्म सिंचाई योजना के तहत ड्रिप के कर सकत है,
अच्छा, योजना सिंचाई बर घलो तो अनुदान मिले।
अलग योजना है सिंचाई बर।
अच्छा अच्छा।
साथ ही परंपरागत कृषि विकास योजना है जेमे जैविक खेती बर तको मन ला अनुदान देवत हन हमन अलग से।
हम्म। जी जी जी।
त एक जे प्रकार से किसान भाई मन जैसना भी खेती करना चाहते ओकर बर अनुदान हमन देवत हन।
अच्छा, जैसे फूल के खेती कोनो करना चाहते हैं, फूल के आप मन बीजा देव और मान लो वो नहीं लगिस, नुकसान हो गए सबो ह, तो ओकर दोबारा ओकर बर किसान मन बर का माने सुविधा है, कैसे कर सकत हो मन ह?
बिल्कुल। आ, बीज बर तो बिल्कुल जहाँ ले सप्लाई हो है तो अब हमर उद्यानिकी विभाग में बीज अधिनियम भी चालू हो गए है, तो जहाँ ले वो बीज ले है तो बीज इंस्पेक्टर हा बोला बिल्कुल जाके कार्यवाही कर सकत है, ओकर सील कर सकत है कि वो अब बीज बिल्कुल नहीं बेच सके।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म।
तो ये सब कार्यवाही हमन कर सकत हन।
जी। और जैसे सरकार ओकर किसान के पैसा जो चले गए वो मान लो मान तो दोबारा ले बर फिर से आवेदन करे लगी या कुछ करे लगी?
हाँ हाँ बिल्कुल, फिर से आवेदन करे लागी ओ मन ला।
जी।
और दूसरा फसल बीमा, एक मैं बहुत बड़ी जानकारी देना चाहूँ किसान भाई मन ला कि पुनर्गठित फसल बीमा योजना आहे, ओकर तहत भी बहुत ज़्यादा हमन फायदा देवत हन किसान भाई मन ला।
हाँ। जी जी जी। तो पूजा गुप्ता मैडम और पूजा साहू मैडम, आप मन बहुत बढ़िया जानकारी हमारे किसान भाई मन ला दे हो, आप मन ला बहुत बहुत धन्यवाद। जय जोहार।
धन्यवाद सर, जय।
जय।
तो संगी हो, फूल के खेती करे से तुमन देख डरे ओकर बाजार भी बढ़िया है, अतर घलो खूब मिलथे, लगाए के बहुत अकन जो ज़्यादा ज़्यादा फूल है आज चलत है, तो ओखर मन के आज जानकारी आप मन ला मिलिस। और ये दरी पर एक नवा जानकारी लेके फिर आपके सेवा में हाजिर होबो। तलघस जम्मो संगवारी मन ला जय जोहार।